हाई प्रेट्स कैसे हो आप लोग करना पड़ा और आज आप एक ऐसे पिक को देखने वाले हैं जिसे जेट प्लस लेवल की सेक्यूरिटी मिली हुई है साथ आज आज आप एक ऐसे ब्लैंट को भी देखने वाले हैं जिस पर कुछ और नहीं बलकि अंडे ही उकते हैं लेकिन आखे रहसा कैसे मिलेगा सबका जबाब चलिए शुरू करते हैं आज के रेटम फैक के अब ध्याय को फैक नमर ट्विंटी क्या को बता है कि पेरू चिली और अर्जेंटीना में प्राशीन समय में ऐसे म्यूसिकल जार्स को भी बना कर तैयार किया जाता था जिसे देख आप भी हैरान जरूर हो जाएंगे असलमे दोस्तो इन जार्स को इनका विंड जार्स के नम से जाना जाता था और इनको कुछ इस तरीके से बेहडी एलेंट वे में ढाल कर बनाया जाता था कि जिस भी जार को जिस भी बर्ड की शेफ दी जाती थी वो जार चाय और फिर कॉफी को पूर करते समय उसी बर्ड की आवास को हवा के तुरू जनरेट भी करते थे तो अगर ये जार्स इतने जादा आसम है तो इसकी एक exclusive वीडियो क्लिफ दिखाने की जिम्मेदारी तो इस चैनल की बंती ही है सच में, म्यूजिकल, पैक्ट अमर 19 दोस्तों आपने अक्सर लोगों को अपनी स्किन को और जादा चमकदार और अपनी हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए अलग-अलग तरीके की ग्रीन टीज या फिर काड़ों को पीता हुआ तो जरूर देखा होगा लेकिन क्या आपको बताएगि इस दुनिया में एक ऐसी जगह भी मौजूद है जहां के लेडीज अपने आपको और जादा खुबसूरत दिखाने के लिए कुछ और नहीं बलकि कोब्रा स्नेक के बॉईजन को ही पीती है असल में दोस्तों बहुती कम लोगों को ये मालूम होगा इनकी गोवरॉल हेल्थ भी काफी ज़ादा इंप्रूफ कर जाएगी और इसलिए इस अजीब से काम को यहां पर बहुत बड़े स्केल में किया जाता है पैक नमर 18 क्या पूद है कि जपैन के ओटा शेहर में एक बहुती अजीबो गरीब घटना लोगों के सामने आई यहां पर दोस्तों यहां पर रातों ही रात लोगों के अंडर गार्मेंट्स ही गायब होने लगे स्ट्रेंज बात यह थी दोस्तों कि जब यह चीज हस से जादा भढ़ने लगी तो यहां के लोकल परसाशन के दोरा इसकी जाच शुरू की गई और आप ही जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों लेकिन इस जाच में लोकल परसाशन के सामने यह बात सामने आई कि उनके शहर में एक ऐसा शक्स भी मौजूद है जो कि कुछ और नहीं बलकि घरों में सूखते हुए अंडर कार्मेंट्स को ही चोरा लेता है बिली टैट्सियो और एतासे जो कि इस पूरी दुनिया के एक ऐसे अच्यूब करीब चोर हैं जोनोंने सिर्फ दो महीने के अंदर ही जपैन के शेहर से लगबग 700 से जादा अंडर कार्मेंट्स को चोराया था जिसके चलते हुए इन्हें अभी हल ही में जैपनी स्कूर्ट के दौरा सजा भी सुनाई गई है मतलब भई अब शौक के क्या ही कहने पैक नमर 17 क्या आपको बता है कि USA के नम साल 2010 में सकाड़ा इंसेट से इस्पायर होकर वोकिंग वहिकल्स बनाने का वर्ड रिकॉर्ड भी हासल है असल में दोसरों बहुती कम लोगों को ये मालूम होगा लेकिन USA आर्मी के दौरा साल 2010 में अपने सैनिकों के लिए कुछ इस तरीके के वोकिंग वहिकल्स को भी बना का तयार किया गया था ताकि वो दुर्गम से दुर्गम जगों पर वहिती आसानी से पेट्रोलिंग करके अपने देश की सुरक्षा कर सकें प्लस ये चलने में काफी ज़्यादा शूर भी किया करते थे तो आगे चलकर इस अमीजिंग सी टेक्नोलोजी को ड्रॉप करना पड़ा वेचितर परंदू साथ है क्या पर दाया किस दुरिया में एक ऐसे केक को भी बना का तैयर किया गया था जिसकी कीमत में आप 25 प्राइविट जैट्स खरीच सकते थे उससे भी जादा अमेजिंग बात ये थी दोस्तों कि इस केक को बनाने का ओडर किस शक्स के दोरा दिया गया ये आज तक भी एक रहसे बना हुआ है तो है ये केक इतना जादा मिस्टीरियास है तो उसकी एक एक एक्सक्लूजिव वीडियो क्लिप दिखाने के जिम्मेदार जो चैनल की बनती ही है दोस्तों वेब के स्क्रीम पर आपको जो केक दिख रहा है उसे साल 2015 में एक प्रिटिश डिजाइनर डेवी विंगम के दौरा कुछ इस तरीके से बियादी अमेजिंग डिजाइन में बना का तयार किया गया था उससे भी जादा अमेजिंग बात ये है दोस्तों कि इस केक को बनाने में दुनिया के चुनिंदा चार हजार बेश कीमती डायमेट्स का भी इस्तेमाल किया गया था और यही वो सबसे बड़ा कारण है जिसके चलते हुए इस केक की कीमत 55 मिलियन डॉलर्स यानि की लगबग 5 अरब 60 करोन रुपे के आसपास रखी गई थी और यही चीज इस केक को दुनिया का सबसे जादा मेंगा केक भी बना देती है सच में एक्सपेंसिव पैक नमर 50 घुस्तों आपने अक्सर लोगों को अजीवोपरी भार्कत करते हुए और अबर्ड को बनादे हुए तो जरूर्ट कहोगा यह जिसके देखा उगा